जीवन में समस्याओं का दौर खत्म होना चाहिए, अब हमें सत्य का ज्यान प्राप्त होना चाहिए, दुख, दर्द और घमों से छुटकारा मिलना चाहिए, अब हमें खुशिया ही खुशिया और जीवन में शान्ती मिलने चाहिए, हमारे कारिकरम से प्यार है तो अभी सब् करना चाहिए मेरे प्रिया शिश्यों सादकों और आज की हमारे सभी प्यारे नवीन और प्रभुत दर्शकों स्वागत आप सभी का अप्रेल दो हजार अठारा के राश्यफल के इस माह में आज में बात कर रहा हूं तुला राशी की तुला का मतलब ही तराजू है इस महीने आपकी कुंडली कैसी बन रहा है सबसे पहले यह जानते हैं और फिर सिलसिलेवार तरिके से राश्यफल की इस कारेकरम को आगे बढ़ाएंगे इस वक्त आपकी स्क्रीन पर जो कुंडली देख रहे हैं यह आपकी इस महीने की गोचर कुंडली है राशी में ही आपके देव रहेंगे पूरे महीने लेकिन सूर्य चौदा तारिक तो सेख सावस में रहेंगे लेकिन चौदा के बाद उच्छ राशिक हो जाएंगे सेवंध हाउस में बहुत संदर राज हो गये यहां शुक्र विराजमान है सेवंध हुआपार महाँ में लेकिन 19 अपरेल के बाद यह 8 ऐसले चाहेंगे और घर वापसी होगी शुक्र स्वग्र हो जाएंगे जहां इसी से मैंने आप के लिए कर्म किया है वह है वह है इस महीने का गुरू-मंत्र इस महीने तुला-राशिव वाले लोग आप जो भी काम करें सौ प्रतिश्यत उसमें मन लगा कर काम करें क्योंकि यदि आप अपने कारी में इंट्रेस्ट रखेंगे, तो उसे आसानी से कर पाएंगे, क्योंकि आधे अधुरे मंग से किया गए कारी भी इस महीने आपके लिए आधा अधुरा ही रह जाएगा। एक ही फॉर्मुला अपना के रखना है, जिस वक्त इस महीने जो काम कर रहे हैं, उस पर हंड्रेड परशन अपना को जोग दीज़े, यह महीना आपका है, तुला का मतलब है तराजू, इस महीने पूरा बैलेंस महीना हो सकता है, सुरवात करते हैं व्यापार से और धन से, बि कर चौकरने रहेंगे तो नुकसान नहीं होगा, इस महीने आग, करंट, चोरी, अपना ही कोई आदमी या पार्टनर भी हो सकता है, वो कोई नहीं कोई गफला या नुकसान आपको पहुचा सकता है, चोरी कर सकता है, जिससे आपको नुकसान हो सकता है, इस महीने कोशिश कर कि अपने बिजनस में management और accounting अपने हाथ पर ले लें और extra time देकर check करने की कोशिश कीजिए ताकि कहीं कोई lose poll या गलती तो नहीं हो रही है जो आपको गलती मिलेगी और आप उसे ठीक करके लाब कमा लेंगे बिजनस हाउस में शुकर 19 अपरेल तक रहेंगे जब तक तो ठीक है गुरू की सांतवी दिश्टी बिजनस हाउस पर है इंकम हाउस के लॉट सूरी है 14 अपरेल तक 6 हाउस पर रहेंगे लेकिन उसके बाद ये आजाएंगे 7 आउस में उससे पहले बुदाती तियोग रहेंग है चाहिए वो आपके बिजली में शौर्ट सर्कृट हो जाए उसका भी अमें खयाल रखना पड़ेगा इस सब चीजों को अगर आप ध्यान रखेंगे तो 14 अपरेल के बाद आप पाएंगे कि यह माहिने में आपको जाता जाते बहुत कुछ नया देखर गया है सूर्य बिजनस हाउस में जब उच्राशिक हो जाएंगे तो आपको अचानक से confidence महसूस होगा गलतिया और कमिया लोगों से निकालने के वज़े से आपका अंगारक दोष्ट जो थाडाव से बना हुआ है उससे आप इरिटेड होंगे गुसा जल्दी आएगा कुछ लोगो का आप इस प्रकार की बाशा प्रियोग कर सकते हैं का आपके अपने ही employee आपकी job चोड़ के जा सकते हैं इसलिए इसका बाशा का भी सही हम आपको रखना पड़ेगा यह महीन आपके लिए बहुत अच्छा और बुद्धी से काम लेने की वज़े से stress करो सकता है कोई नई ड आइड इफेक्ट है वो आपको नुकसान दे सकते हैं याद रखिएगा बिजनस में बहुत जरूरी है कि आपकी planning और सोच दूसरे लोगों से अलग हो इसमें आपको advance चलने के बारे में सोचना चाहिए है advance चलने के वज़े से आप अपने धनकेओं भी manage कर पाएंगे इस महीं ने और अपने income को बैटर कर पाएंगे और उससे आप अपने बिजनस में expansion पर ज्याद दे सकते हैं भरते आगर बात करते हैं महिलाओं की और उनकी फैमिली लाइफ की पती भाव के लॉड मंगल थर्ड है उसमें विराजबान है और चानी और मंगल का अंगारक दोश्या पर बन रहा है जो वीक पॉइंट है पती भाव में पती से सुक के लॉड शुकर 19 अपरेल तक बिराजब रही और गुरु की सांतवी द्रिष्टी पती बाव पर है केतु की पांचवी द्रिष्टी पती से सुक के बाव पर है इन सब चीजों की वज़े से बैवाही की जिवन में सामानी इस्तति बनी रहेगी इस महीने की शुरुवात मे ही आपके संबंद आपको सुधारने पड़ेंगे आप रोमेंटिक विचारों में खोय रहेंगे कोशिश करें कि इस महीने आप अपने पती के लिए जो पती को पसंद है वैसा ही बन कर रहें चाहे वो सजावट हो हेरे स्टाइल हो सकती है कपड़े पहने का तरीका है अगर अगले दिन कोई जगड़ा फसाद भी यह हो सकता नजर लगने का योग रहेगा तो थोड़ा सा उसके समझदारिस से बिताएंगे तो अच्छा रहेगा संतान से इस महीने आपको शुब समाचार मिल सकते हैं विद्यारती और संतान की बात करते हैं फिफ्ट आउस के लॉट शनी बनते हैं जो कि थर्ड आउसे विराजबान है आलांकि मंगल के साथ विराजबान अंगारक दोश लेकिन तीस्री दिस्री से शनी वापस अपने ही गर को देख रहे हैं तो जो भी लोग टेक्नल और जो आपकी व्यवस्ता बनाई रख रहे हैं चाउदा अपरेल तक फिफ्ट आउस पाप करते ही दोश के मद्य रहेगा यानि पीछे केतुर आगे सूरी चाउदा के बाद जैसे सूरी उच्राशिक हो जाएंगे आपको अचानक से पॉजिटिविटे का ऐसास होगा आपके यद की वज़े से बार-बार बुद्धी बढ़केगी उसमें गर्फ्रेंड बॉइफ्रेंड प्यार इश्क बहबत कभी सोशल मीडिया इन सब चीजों में आप इतने खोई रहेंगे कि उससे आपका डिस्ट्रक्शन लिवल बढ़ सकता है इसे पढ़ाई में कमी आ सकती है प्रजेक्ट चेंज करना चाहते हैं मास्टर इगरी के लिए कर जाना चाहते हैं तो मैं चाहता हूं कि दो त्रीन लोगों से पूरा सर्वे सर्च और रिसर्च करके फिर फैसला लेना चाहिए सिर्फ अपने मन की बात इसमने सुनने में नुकसान हो सकता है बढ़ते आगर लोग गठिय से समधित बीमारे से जुड़े वे लोग हैं जैसे गरदन, कंदा, पीठ और पैरों तकली उंगलियां कुछ टेड़ी हो जाते हैं आपको पता हिए रोमेटिक अर्थराइटिस बहुत सारे लोगों को होता है इस्पेशली महिलाओं को उन लोगों को ये महिना बहुत समसदारी से गुजारना पड़ेगा वरना कुछ तकलीफ हो सकते हैं लेकिन जिने फेफड़े से समधित तकलीफ है, सांस लिदे में तकलीफ है, कफ से समधित तकलीफ है, निमूनिया जादा होता है या अलर्जिक प्रॉब्लम है, उन लोगों के लिए महिना प्रशाषन रखने से ही आप इससे बच सकते हैं, यदि आप मेडिटेशन और खान पान को सही टाइम पर लेते हैं, सही बोजन को लेते हैं, मानसिक और शारिरी गूप से बोजन पूरा लेते हैं, जैसे तन का बोजन आपको पताईए जो आप बोजन लेते हैं, लेकिन मन क बोजन है ज्यान उसे लीजिए और मन की खुद की इम्यूनिटी पावर और रेजिस्सेंस पावर उसके लिए ध्यान तो अलाब बेल सकता है शुकर इसमें बहुत अच्छा रेडिंग वज़े से जो लोग पार्टी के शौकी ने सिगरेट पीते हैं शराब पीते हैं उन प्रफेशन लोगों के टैन्थ हाउस के लोड बनते हैं चंद्रबा बाइस और तेरीस तारीकों चंद्रबा रहू के साथ ग्रहन दोश ही बना लेगे टैन्थ हाउस में इस बहिने मैं ये चाहता हूँ कि आप कोई जॉब चेंज करना तबदिली के बारे में न सोचे तो ब आप मिल सके इस बहिने आपके काम को आपको दिखाने का वक्त आ चुका है कई बार हम काम करते हैं लेकिन वो दिखता नहीं दूसरे लोग थोड़ा काम करते हो दिखता जादा है उसको जरूर आप बंदे नजर रखके आगे बढ़िये यहाँ पर केतु की सांथी और मंगल के आट में दिरिष्टी टैंथ आउस पर है जिस कारण अचानक खर्च की समावने बढ़ सकती है अचानक यात्रा हो सकती है कुछ प्रोफेशन लोगों को नई डील कुछ सेमिनार अटेंड करने के मौका बिल सकता है बाहर जाने का मौका बिल सकता है जो सब लाप दिएगा कॉंपिटिशन में आप अपने अंदर कुछ ऐसा जुरून पैदा करिए इस्पेशली चाहुदा अतारी के बाद वो मौका में बिलेगा जिसमें कुछ नया करने की मौका मिलेगा कुछ नया प्रेजेंट करने की मौका मिलेगा कोशिश करें कि इसमें ने दिखावा और तो फाइदा मिल सकता है आपके प्रोफेशनल स्किल और जॉब की स्किल में लगातार आफ आप बढ़िया करते जा रहे हैं जो कि इस महीने और बढ़िया हो सकता है कोशिश करें कि कुछ अच्छी पढ़ाई करें कुछ अपने सपोर्टिव और अपने सबोर्डिनेट्स का साथ दीजी इस महीने तो वो आपके लिए भी काम करेंगे ये याद रखिएगा कुछ डेट्स में बता रहा हूँ इस महीने उन लोगों को चंदरमा डैमेज होने वज़ेसे थुदा सावधान राने के रहोते हैं इस टाइम पेरेड में अगर आप अपने मानसी ग्रूप से संतुलेद रखते हैं जगड़े फसाद किसी गलत डीसिजन से बचते हैं तो यह महीना आपके लिए सुन्दर हो सकता है यह मैंने कोशिश किये अगर राशेफ़ल को बहतर डंक से आपको प्रेजेंट करने की अगर आप इस राशेफ़ल को पसंद करते हैं तो आप अपने वैल्यू पर थौट्स और कमेंट्स देजिए पसंद नहीं करते हैं तो भी दीजिए ताकि हम और बहतर कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि आपको इस कारिकरम को सब्सक्राइब करना चाहिए तो उसे जरू करें ताकि हमें भी खुशी मिलेगी और आपको और बहतर डिलिवर करने के लिए तो आप सभी को बहुत-बहुत शुब काम नहीं प्यार बड़ा आशिरवाद और नमस्कार जन्म कुंडली का निर्मान हम सब के जिन्दगी में खुश्यों की एक चाबी है हम सब जन्म कुंडली बनाते तो जरूर है लेकिन उसे हमें देखना नहीं आता है इसका एक आसान तरीका हमने खोज निकाला है हम बनाएगे आपकी जन्म कुंडली नौग्रह 27 नक्षत्र कुंडली के बारा भाव और बारा राश्यों पर आधारित जोतिश वह ग्यान है जो हमें भविश्य के बारे में तो जानकारी देता ही है कई बार हम लोग ये गलती करते हैं कि बरसात में चाता हमें भीगने के बाद याद आता है हम आपकी जन्व कुडली-गाधार पर बताते हैं कि आपके कौन सी दश्या अच्छी रही और कौन सी बुरी और क्या उसका उपाय किया जा सकता है कई बार आपने देखा होगा कि आपके बच्चे वो सबजेक्ट लेते हैं जिन सबजेक्ट को लेने के बाद उसकी पढ़़ाई करने के बाद वैसी जॉब नहीं मिलती है तो क्या कारण है कि हमने कहीं गलत सबजेक्ट का चैन तो नहीं कर लिया हमें नौकरी करनी होती है लेकिन हम बिजनस करके गाटा खाते हैं हमें बिजनस करना होता है लेकिन हम नौकरी कर रहे होते हैं हम शादी का मुहुर्त जाने बिना शादी कर लेते हैं कुंडली का मिलान किये बिना शादी कर लेते हैं ऐसे चंद तमाम प्रश्णों के जवाब हम देंगे आपकी जर्म कुंडली का निर्बान करके। आप वो सब कुछ इस जर्म कुंडली से जान पाएंगे जो आपके लिए जानना जरूरी है। जर्म कुंडली के निर्वान के लिए आप हमारे जोत्पुर कारेले में संपर कर सकते हैं और पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं भगवान स्री गणेश जी के आशिरवात के द्वारा बनती है जर्म कुंडली जिससे हमारे चियोन में रिद्धी और सिद्धी आती है